पंजाब के किसानों ने हर्याणा के किसानों ने हिंदुस्तान को food security दी पंजाब ने हर्याना ने हिंदुस्तान कि सरकार ने ड्हचा बनाया दगी वो दिन मेर्दी सरकार B.J.P. सरकार सब भूल गई है जब हमारे पंजाब का किसान सारे हिंदोस्तान के लोकों को अनाज धिट वरने के लिए देता था लेकर आज उसके आज क्या हाल क्या काले कानून बुना कर MSP को जो खतम करने जा रहे हैं इसके जार जिस सभी वर्गे को लोकों को बहुत ज्यादा निक्सान पहुंचे गाँ जो हमारी पुर्खों की जैदाद है हम उसको बचाने के लिए आने वाली पीडिये के पीडिये है जो हमेरी ना उनको जिन्दा रखने के लिए हम लोग इस घर्च कर रहे हैं हमारी अपील है जो हमारी गेहू है जो हमारी फसल पैदा करेंगे हम लोग उसका बाद हमारी विजपूर से हैं हम किसान हैं जो बीजेपी सरकार ने बारित सरकार ने किसानियों पर गुरुद्ध तीन ओडिनेस लेके आए हैं वो तीनों ही बहुत खतरनाक हैं ब्यांकर हैं किसानों का बहुत बड़ा नुकसान तैय है यांचे में तीन गंबे थे MSB, Food Procurement और मन्नी इन तीन चीज़ों से हिंदुस्तान को ग्यारंटी करके अनाज मिता हैं कौन देता है पंजाब और हरियानदी नरेंद्र मोधी जी इस सिस्टम को खतम करना चाहते हैं क्योंकि जब तक ये सिस्टम रहेगा तब तक उनके मित्र अमपानी अधानी जैसे लोग हिंदुस्तान के किसाना का पैसन नहीं लेगा मंदी बंद हो जाएगी बैबुची क्या खांगे हम तो भूखे मर जाएगे मोधी क्या करएगा तो अजब हमने दिहार में काम भी नहीं है आएगे मिलेगा काम को क्या करोंगे जो पहले सिस्टम चार रहा है जी अमारे वालवस्ते जो भी हैं ठीक सिस्टम चार रहा है जी हम निशाते भी एक आणा कानून पास होगे यह कानून गलत है जो तुम मंडी बंद करोगे मंडी बंद नहीं करना नहीं करना अभी हम जाग उठे हैं हम इतनी देर तक हमारा पहादा नहीं होगा जापना फैसरा नहीं होगा हम टेक्चे नहीं बेटनी पॉपड़ि करे तीनों पिलों का वरोध करते हैं पीएपी का विल वापस लेने पड़े के साथ बोधी सरकार को पता देगे हम क्या है यह करनू जंकार आपे ले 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 पाए लड़कियां लड़के दक्के काते फिर तेयां कोई ना उकरी ने बिलती झाल